हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल तो आगे यूरूब गुल का जो कॉंटोरिंग पैलेट है बहुत ही जादा बैस्ट है और मैंने इसको अप्लाई करके भी आज वीडियो में आपकी साथ शेयर किया है पहले मैंने इसको हैंड पर इसको अप्लाई करके आपकी करती हूँ आप बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका हमें मिलता है और जितने भी इसके शेयर है सारे ही यूसफुल है और बहुत ही जादा अफोड़ेबल है बहुत ही जादा बैस्ट है तो आप इसे आग बंद करकर बाई कर सकते हैं मैंने इसको यह कोई परमोशन वीडिय नहीं है मैंने इसको अपने पैसे से बाई किया इसलिए मैं आपकी साथ के वीडियो शेयर कर रही हूँ यह है यूरोब गल का कॉन्टोरिंग किट पैलेट तो आप देख सकते हैं देखने में भी बहुत ही जादा सुन्दर है और यह यूज करने में भी बहुत ही जादा ओसम है आज एक कमेंट आया था कि मैं इसको यूज करके फेस पर अप्लाई करके आपकी साथ शेयर करूँ पहले इसके स्वेच वाच शेयर किये हैं तो यह अज मैं इसको यूज करके आपकी साथ शेयर कररे हूँ तो जाए ऐसको यूज करके किया हो नहीं है और यह पर अप्लेश भी थेशफ में ऑपने प Likes का होई है और नहीं किया है और रहा कि यह एग ब्लश के जाँ तो वीडियो एडिट कर रही थी तो तब मैंने यहां दिया इस बात का तो यहां पर तो आपको दिखाई दे रहा होगा वीडियो में तो उसके लिए I'm so sorry तो देख सकते हैं कि Er congress Prague का इस बहुत ही जाँज अच्छा है और मैंने इसको हिलका ही torch में टच जिया है बहुत ही जाँज है तो यह यहां यहां पर िजमी कर देख सकते हैं मैंने अबशियों बहुत है कि यहां पर मीडियम जो था वाला यूज किया है गाइड इसका डार्क सीध है वह भी बहुत ज़ाधा खुर। यह बहुत ज्यादा अच्छाड लग रहा है गाईज। पर यो कि इसका ऑला स् homme अच्छार का श्यृड ias करी के लिए मैं आप य। लाइट शेड को भी अप्लाई कर रही हूं तो यहां पर में ये बलशियर बुछ है योग तो मुझे बहुत जादा पुराना वाला बुछ है बहुत ही जादा पुराना है यहां पर Maybelline का हाइलाइटर यूज कर रही हूँ तो वाइलेटर को अच्छे pigmentation के लिए इस तरीके से मैं मैं इसको पहले brush पर थोड़ा से मैंने फिक्षर सीमेश की यूज किया है जम बने और मैंने अना पना हाइलाइटर की तम चाहिए किया है इसमें यहां पर swiss beauty का makeup fixer मैंने यूज किया है यह भी बहुत ज्यादा अच्छा है इसका result और यह बहुत ज्यादा affordable है अगर आप इसमें से कोई भी product बाई करना चाहते हैं तो उस अभी का link पर description में add कर दूँगी तो वहां से इसको बाई कर सकते हैं यहां पर lighting का थोड़ा सा issue है क्राफी ज्यादा lighting फेस पर पढ़ रही है तो इसलिए थोड़ा सा face ज्यादा वाइप दिख रहा है बट यहां पर वैसे भी face पर काफी makeup है तो इसलिए और आप देख सकते हैं तो जब भी आपकोई makeup fixer यूज करें तो अपने eyes को पहले close करें आइस को बंद करने के बाद ही कोई भी makeup fixer यूज करना चाहिए और आप देख सकते हैं तो makeup नहीं पर complete हो चुका है मैंने आपर आपकी साथ शेयर किया करके contouring kit को और आप देख सकते हैं आप आप सबी को यह पतल दाएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें करें